हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 7 अक्टूबर 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पेज पे। सबसे पहले अगर आप देखेंगे, रिसेंटली वेस्ट बंगाल नेगेटिव वजह से न्यूज़ में रहा है और एक और न्यूज़ उसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर डिस्कस की गई है, वो है वेस्ट बंगाल के अंदर एक न्यूज़ आती है कि एक चाइल्ड है, उसके साथ रेप किया गया और उसके बाद फिर उसकी हत्या के बारे की न्यूज़ जो है, राइट। अब रेप एंड मर्डर केस जो है और इसी तरीके का पीछे केस देखने को मिला था और इन सिमिलर केसेस में आ, के बाद अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल में हैवी प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है और इसी कॉन्टेक्स्ट में हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है कि एम्स के अंदर ऑटोप्सी होने चाहिए। ये जो कई बार भारी भारी वर्ड यूज़ कर देते हैं, इनका बहुत सिंपल सा मतलब है कि भाई पोस्टमार्टम होना चाहिए एम्स के अंदर, उसके बाद ही प्रॉपरली एनालिसिस किया जा सकता है कि ये किस तरह का इंसिडेंट है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्रिमिनल केसेस के रिकॉर्ड करने में, क्रिमिनल केसेस में किस तरह के सेक्शंस इम्प्लीमेंटेशन होते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये इंपॉर्टेंट है। तो ये इन्फॉर्मेशन है, वेरियस सेक्शंस लागू किए जाएंगे। पॉक्सो एक्ट जिसमें protection of children from sexual offences है, उनके बारे में भी है। और जब भी इस तरह के केसेस होते हैं, ये स्टेट गवर्नमेंट की जो इमेज होती है ना, उसको नेगेटिवली इम्पैक्ट करते हैं। ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी तो प्रोटेस्ट करती ही है, इसमें सिविलियन भी बड़ी संख्या में प्रोटेस्ट जो आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड में एक न्यूज़ है, आपने इनके बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, सुना होगा, वांग जो जिनका नाम सोनम वांगचुक करके, ये लद्दाख से दिल्ली की पैदल यात्रा कर रहे थे। ये प्रोटेस्ट करने के लिए परमिशन मांग रहे थे, जंतर मंतर में परमिशन नहीं दी गई। ये डिमांड क्या कर रहे हैं, क्या डिमांड है इनकी, ये इम्पोर्टेंट है। इनो ये जो है डिमांड कर रहे हैं, सबसे पहले तो हिमालयन रीजन में एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है, उसको लेकर इनका एक कंसर्न है कि भाई सीरियस कंसर्न है, हिमालयन रीजन में एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है। सेकंड इनकी डिमांड है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट इनके लिए है, लद्दाख का कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड प्रोवाइड किया जाए, जिसमें सबसे पहले लद्दाख को स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए, जो शायद पॉसिबल ना भी हो, क्योंकि अगर कश्मीर को, जम्मू एंड कश्मीर को स्टेटहुड का दर्जा दिया जाएगा तो लद्दाख को स्टेटहुड का दर्जा दिया जाना थोड़ा मुश्किल है। इसके अलावा लद्दाख को ये डिमांड कर रहे हैं कि six schedule of the constitution जो ट्राइबल एरियाज़ को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है उसमें इंसर्ट किया जाए, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी लोकल लोगों के लिए क्रिएट किए जाए और भारत के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री या राष्ट्रपति से एक बातचीत होनी चाहिए, रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, उसके थ्रू रिप्रेजेंटेशन की बातचीत होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ डिमांड्स है। अगर आप भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में छः शेड्यूल पढ़ेंगे, सॉरी बारह शेड्यूल है, जिसमें सिक्स शेड्यूल जो है ट्राइबल एरियाज़ के प्रोटेक्शन को लेकर है उसके बारे में मेंशन करती है। आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल के बारे में बात करते हैं, दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है और क्या सिक्स शेड्यूल के अंदर अभी कुछ स्टेट्स को इंसर्ट किया गया है, अगर हाँ तो वो कौन-कौन से स्टेट्स हैं उनके बारे में ज़रूर आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके लेफ्ट हैंड साइड में अगेन इजराइल का जो वॉर चल रहा है हमास के साथ तो चल ही रहा है, गाजा के अंदर लगभग एक साल कंप्लीट हो चुका है आज 7 अक्टूबर को। लेकिन इजराइल इस टाइम पे बॉम्बार्डमेंट कर रहा है, बॉम्बिंग कर रहा है कहाँ पर, लेबनान के अंदर। और लेबनान में हैवीएस्ट बॉम्बार्डमेंट देखने को मिलता है, मिल रहा है। ये डिटेल बताएगी कहाँ पर बॉम्बार्डमेंट कर रहे हैं, कितने लोग उसकी वजह से भाग गए हैं, कितने लोग उसमें एक तरीके से बच गए हैं, या क्या उसकी ग्राउंड रिपोर्ट है, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पर लेबनान के प्रति अटैक नहीं कर रहा है इजराइल, इजराइल कर रहा है हिजबुल्लाह को टारगेट कर रहा है। हिजबुल्लाह एक प्रॉक्सी कह सकते हैं जो एक्टिव है लेबनान के अंदर और इनडायरेक्टली ईरान के द्वारा बैक किया जाता है और ये सपोर्ट करता है हमास को एक तरीके से कि हम गाज, अगर आप गाजा से अटैक करोगे तो हम एक तरीके से लेबनान से अटैक करेंगे। जैसे ही ये इससे पहले थोड़ा TECHNICAL अटैक किया गया पेजर्स पर, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को के थ्रू डिस्ट्रॉय किया गया, अब प्रॉपर बॉम्बार्डमेंट जो है वो इजराइल कर रहा है। और जैसे ही ये न्यूज़ आती है तो थोड़ा सरप्राइज़ है और कई सारी चीज़ें चल रही है कि इजराइल वॉर के बाद एक साल से लगभग ज़्यादा वॉर हो चुका है, उनके बावजूद भी अब दूसरी कंट्री में एंटर कर रहा है वॉर के लिए, जिसमें ये सीधी सीधी टारगेट कर रहा है लेबनानीज फोर्सेस को या लेबनानीज ग्रुप को, जिसको ईरान बैक कर रहा है, जो सपोर्ट करते हैं किसको, गजा के अंदर हमास को। ठीक है, तो ये आ, कुछ फ्रैक्शंस है, नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जिसको बैक मिलती है ईरान के द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की, हाँ पेज नंबर 4 पे अगर हम बात करें तो दो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। पहला, ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर जाते हैं अरुणाचल प्रदेश में। जब भी कोई फॉरेन डिग्नेटरी जाते हैं तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर आ, चाइना क्लेम करता है कि टेरिटरी हमारी है और वो एक तरीके से कहते हैं विरोध जताता है। खैर उनके विरोध, वो तो उनके यहाँ बस चले तो पूरी दुनिया की टेरिटरी अपने एरिया में दिखा सकता है। इम्पोर्टेंट क्या है, ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन कमिश्नर की विजिट्स के क्या मायने हैं, क्या इम्पोर्टेंस है। सबसे पहले तो ऑस्ट्रेलिया कंसिडर करता है कि अरुणाचल प्रदेश एक इंटीग्रल पार्ट है इंडिया का। दूसरा, यहाँ पर एक स्किलिंग प्रोग्राम्स पर फोकस किया गया है कि ताकि अरुणाचल प्रदेश के जो यूथ हैं वो उनको स्किलिंग में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया जा सके। अरुणाचल प्रदेश की इकोनॉमी में जो वेरियस सेक्टर्स हैं उन पर फोकस किया गया और इसमें अरुणाचल यूथ के इनिश एक तरीके डेवलपमेंट के लिए इनिशिएटिव लेना या स्केल को स्ट्रेंथन करना, वेरियस अलग अलग प्रोजेक्ट जो जैसे हाइड्रो पावर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऑस्ट्रेलिया के कोलैबोरेशंस के साथ स्केल में डेफिनेटली जॉइंटली फंक्शन करेंगे। इसके अलावा अनाउंसमेंट किया गया कि ये 18 स्टेट इनका है, जो हाई कमिश्नर है उन्होंने 18 राज्यों के अंदर विजिट करी है। ये historically Himalayan, eastern Himalayan region का पार्ट है, इस, इसको तवांग रीजन भी बोला जाता है। कई सारी रिवर इस पर्टिकुलर एरिया में आपको देखने को मिल सकती है। तो इसके बाद डिटेल बताएगी कौन-कौन इनके साथ गया, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। अब बात करेंगे एक ऐसे प्रेसिडेंट के बारे में जो पिछले कुछ सालों से न्यूज़ में है। हालांकि प्रेसिडेंट तो अभी बहुत दिन नहीं हुए हैं, लेकिन ये न्यूज़ में काफ़ी दिन से है। इनका नाम है मालदीव्स के प्रेसिडेंट मोहम्मद म्यूज़ी करके। ये क्यों न्यूज़ में है? एक तो इनकी, इनका डिसीजन कि ये भारत के अंदर एक विजिट करेंगे। रीज़न क्या है, अभी मालदीव्स की जो सिचुएशंस है वो बहुत अच्छी नहीं है। अगर आप मालदीव्स की ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इनकी पॉलिटिकल पार्टी का जो कैंपेन था इंडिया आउट करके, इंडिया की जो प्रेजेंस थी वहाँ पर मिलिट्री पर्सनल्स की, वो विड्रॉ करना चाहते थे और भारत ने काफ़ी हद तक विड्रॉ कर भी ली है। अब ये हम चुप क्यों थे? चुप इसलिए थे क्योंकि भाई स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट कंट्री, ऐसा ना हो कि चाइना यहाँ पर कब्जा कर ले एक तरीके से। लेकिन जो ये स्टेटमेंट देते थे कि भारत के अगेंस्ट ये इस तरीके से नेगेटिवली जो स्टेटमेंट देते थे, अब ऐसे क्योंकि इनके ऊपर कर्जा ना बहुत ज़्यादा चढ़ा हुआ है और जैसे ही कर्जा चढ़ा ये भारत की तरफ भाग कर आए हैं, क्योंकि चाइना लोन देता है, लोन को माफ़ नहीं करता, ये वर्ड्स ध्यान रखिए, ठीक है। जैसे ही कर्जा चढ़ा भारत की तरफ भागे आए, तो वो जो नायक मूवी में अमरीश पुरी का जो डायलॉग है कि क्यों निकल गई हवा, तो वो सेम यहाँ पर लागू होता है कि भाई ये जिस तरीके से आए हैं अभी थोड़ा सरप्राइजिंग भी है, लेकिन पढ़ते हैं। भारत तो खैर हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, हर हर एक नेबरिंग कंट्री, और मालदीव स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट है, इसलिए हमने इसका स्वागत भी किया है। भारत के प्राइम मिनिस्टर से मिलेंगे, इंडिया की सपोर्ट ये चाहते हैं कि भाई हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन बिल्कुल अच्छी इस टाइम है नहीं, और ये होप कर रहे हैं कि भाई मालदीव के थोड़े बर्डन को यानी थोड़े दुख को कम करेगा भारत। करेंसी स्वैप अरेंजमेंट्स के बारे में, करेंसी स्वैप अरेंजमेंट जनरली एक दूसरी कंट्री में आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। डेट सपोर्ट करेगा और रीपेमेंट को लेकर डिफ़ॉल्ट भारत को देखने को मिले, ताकि मालदीव के अंदर कोई मेजर क्राइसिस ना हो जाए जैसे श्रीलंकन इकोनॉमी के अंदर देखने को मिला। मालदीव के प्रेसिडेंट है मोहम्मद म्यूजू, ये भारत की विजिट पर आए और इनका मेन मकसद भाई इकोनॉमिक क्राइसिस बढ़ रहा है यहाँ पर और डेट रीपेमेंट को मेंट को लेकर ये कहीं ना कहीं बातचीत करने आए हैं। तो ये कुछ इनिशिएटिव है इनके जिसकी वजह से ये भारत के अंदर आए हैं। बाकी हमने करेंसी स्वैप अरेंजमेंट्स पर के बारे में पढ़ा, बायलैटरल टॉक्स भी होगी, वो सारी चीज़ें हैं। और ये बताया गया कि इंडिया पहली बात तो फुली एक तरीके से फिस्कल सिचुएशंस को हमारी समझता है, इन्होंने स्टेटमेंट दी और हमारा बिगेस्ट डेवलपमेंट पार्टनर है। इसके अलावा हमारे बर्डन को कम कर सकता है, बेटर अल्टरनेटिव है, सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है। ये जो लाइन लिखी है, कई बार जो हम वर्ड यूज़ करते हैं जिसको पानी मारना एक मुहावरा है, चाटुकारिता जैसी लगती है, क्योंकि जो ये वर्ड्स हैं थोड़े दिन पहले इनके वर्ड्स में और अब में डिफरेंस आपको नज़र आएगा। थोड़े दिन पहले इंडिया के लिए जो वर्ड्स थे बिल्कुल डिफरेंट थे, अब ये कह रहे हैं कि भारत ही सब कुछ कर सकता है हमारे लिए, तो ये वर्ड्स चेंजेस हुए हैं। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंसमेंट किया था कि भाई हम मालदीव्स को फिफ्टी मिलियन डॉलर की स्टार्विंग ऑफ देंगे कंट्री में इमिनेंट क्राइसिस में, और म्यूजू जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई इंडियन सपोर्ट उनको मिले करेंसी स्वैप में, या इससे पहले चाइना ने जो अनाउंसमेंट किया था रीपेमेंट को कि भाई पाँच साल फिर बाद में दे देना पैसे अगर आपके पास ना हो। मालदीव्स को ट्वेंटी फाइव मिलियन डॉलर का पे, पेमेंट करनी है, फिर इसके बाद अगले दो साल के अंदर और पेमेंट करनी। भाई इनके ऊपर जीडीपी का जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो अराउंड वन वन टेन के आसपास है, यानी अगर सौ रुपये इनकी इनकम है तो एक सौ दस रुपये तो इन्होंने अलग से कर्जा ले रखा है, तो इतनी ज़्यादा इनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट है। फॉरेक्स रिजर्व चार सौ चालीस मिलियन के आसपास है। रेटिंग एजेंसी मूडीज और फिट ने फिच ने इनको डाउनग्रेड कर दिया है रिसेंट टाइम में, और इसके इसका सीधा इम्पैक्ट होगा इनके इन्वेस्टमेंट पर, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में डिस्कस किया गया। बाद में बताया गया कि भारत के प्राइम मिनिस्टर से मिलेंगे, और रिसेंट टाइम में जो इन्होंने क्रिटिसिज्म किया था या वो जो वर्ड्स यूज़ किए थे उनके बारे में स्टोरीज़ है, अगर आप कंटिन्यू मालदीव्स को कवर कर रहे हो तो आपने ज़रूर पढ़ी होगी, तो उन्हीं स्टोरीज़ के बारे में यहाँ पर भी डिस्कस किया गया। हम बार बार उसके बारे में नहीं पढ़ेंगे। मालदीव्स के जो लीडर्स ने, पॉलिटिकल जो लीडर्स थे या जो सरकार के अंदर मंत्री थे, उन्होंने जो कमेंट किए थे उनके बारे में हम डिस्कस नहीं कर रहे क्योंकि वो कमेंट थे उन्होंने किए और उसका इम्पैक्ट भी हमें देखने को मिला। इसके बाद अगर हम बात करें, पांच लैंग्वेज को क्लासिकल लैंग्वेज का टैग दिया गया है, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें एक चेंजेस करने के बाद ये पॉसिबल हुआ है। अब लैंग्वेज जो पांच क्लासिकल टैग दिया गया वो है मराठी, बंगाली, असमीज, पाली और प्राकृतिक को प्राकृ प्राकृत, ठीक है। 2005 का जो क्राइटेरिया था जिसमें रिसेंटली जो क्लासिकल लैंग्वेज की जो दायरा था, पहले 1500 से 2000 साल पुरानी होनी चाहिए, वैल्यूएबल हिस्ट्री होनी चाहिए, अभी तक बहुत सारी लैंग्वेज उसमें थी, लेकिन अब इनको इंसर्ट कर दिया गया है। ये पांच लैंग्वेज होगी जो क्लासिकल लैंग्वेज की कैटेगरी में आएगी, जिसमें मराठी, बंगाली, असमीज, पाली और प्राकृत है। आप लोगों के लिए एक सवाल है कि इसके अलावा जो पहले, हालांकि इसमें मेंशन भी है, इससे पहले कौन-कौन सी लैंग्वेज को क्लासिकल लैंग्वेज का जो है टैग दिया गया देश के अंदर, वो आप कमेंट करिए। आगे बढ़ते हैं और थोड़ा और ख़ास क्या है उसको ढूंढने की कोशिश करते हैं। पहला तो साइंटिस्ट वर्क कर रहे हैं कि कैसे साउंड वेव्स के थ्रू कैंसर को डिटेक्ट किया जा सकता है, यानी साउंड वेव के थ्रू डिटेक्शन करने में क्या पॉसिबिलिटीज़ है, क्या ये किया जा सकता है, उसके बारे में है। सबसे पहले अल्ट्रासाउंड जो है वो एनहेंस कर सकता है बायोमार्कर्स, लेवल्स ऑफ बायोमार्कर्स का जो हंड्रेड टाइम्स। ये मेथड जो है ये क्लिनिशियंस को अलाउ करता है कि वो ब्लड सैंपल्स के थ्रू डिटेक्ट करे कैंसर के टाइप्स को और म्यूटेशंस को। करंटली जो है ये अनडिटेक्टेबल है ब्लड के अंदर। रिसर्चर जो है ये डिटेक्ट करते हैं सिंगल कैंसर सेल्स जो सर्कुलेट होती है ब्लड के अंदर। साइंटिस्ट स्ट्रगल कर रहे हैं कि ये सेल जो है एक तरीके से इनके जो नंबर्स हैं वो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा कुछ टेस्ट ऐसे हैं जो डिटेक्ट करते हैं एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव कॉन्टेक्स्ट में। अल्ट्रासाउंड एडी डिटेक्शन जो है जिसमें ब्लड सैंपल को यूज़ किया जाता है सिंप्लिसिटी के लिए, इसका मेन एडवांटेज है कि नॉन इनवेजिवनेस है, जिसका मतलब है कि ये पेशेंट को कोई डिस्कम्फर्ट नहीं करता या उसको डिस्कम्फर्ट होने से रोकता है। तो ये डिफरेंस है इसमें। अब बात करते हैं एडिटोरियल पर। दो आर्टिकल है जो हमें थोड़ा पढ़ने हैं, थोड़ा कह सकते हैं आप देखने हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे। पहला ए डिफीट फोरटोल्ड करके है, Maoist must abandon armed struggle and enter the democratic process. जो भी माओइस्ट है, नक्सलाइट है, उनको अपने जो आर्म्ड स्ट्रगल है, वेपन के साथ जो लड़ाई लड़ रहे हैं वो छोड़नी पड़ेगी और डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर शामिल होना पड़ेगा। रिसेंटली माओइस्ट के इकतीस लोग और जो है वो ब्लो कर दिए गए या उनकी आ, उनको परमानेंटली शिफ्ट कर दिया गया हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा, जिसके अंदर आ, ये साउथ छत्तीसगढ़ के अंदर जगह है वहाँ पर देखने को मिला। इसमें जो लास्ट वेस्टर्न है इंसर्जेंट्स का, जहाँ पर अभी भी प्रेजेंस देखने को मिलती है, तो रिसेंट टाइम में बड़ी संख्या में लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म कैडर में एनकाउंटर्स हुए हैं और एनकाउंटर्स में आ, हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेज और लोकल पुलिस फोर्सेज जो है उसमें जॉइंट ऑपरेशंस के थ्रू ये एनकाउंटर्स के अंदर इन्वॉल्व रही है। देश में अभी भी कई सारे जंगल्स में, जिसमें सेंट्रल और ईस्टर्न इंडिया के अंदर इनकी प्रेजेंस है, जो एक थ्रेट इंडिकेट करती है। ये अपने कैंपेन्स में इंटेंसिफाई, जो एक तरीके से सरकार ने अपने कैंपेन को इंटेंसिफाई किया है कि भाई यूनियन होम मिनिस्ट्री अगर इस तरह के इंसर्जेंट्स हैं उसको ब्लो करेगी। और ये कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि इसकी वजह से नंबर ऑफ सरेंडर्स भी बढ़े हैं। तो उसी के बाद ये बोला गया है कि जो अब तक गुरिल्ला स्ट्रगल लड़ते थे, छुप कर वार करने जैसी चीज़ें, ये धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, कम हो रहा है। और माओइस्ट को अब लगता है कि वो थक से गए हैं ना, इस तरीके से है। हालांकि माओइस्ट नक्सलाइट ऐसा नहीं कि एकदम से बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा, उसकी प्रेजेंस डेफिनेटली रहेगी, लेकिन जो माओइस्ट की जो एक तरीके से अटैकिंग हो रही है, जो अटैक कर रहे हैं, उनके बाद जो इंसर्जेंसी है वो धीरे धीरे रिड्यूस हो रही है। इसी तरह की इन इंसर्जेंसी जो है वो पेरू, फिलीपींस, मलेशिया, कोलंबिया इनमें फेल हुई है। और इंडियन माओइस्ट जो डिपेंड करते हैं मिलिट्रिज्म के कि पॉलिटिकल एम उनका है कि मिलिट्री के थ्रू या वेपन्स के थ्रू हम लोग ये हासिल करेंगे, तो पॉलिटिकल आइडियोलॉजिकल जो वर्क है उनको सबसे पहले तो वायलेंस को छोड़ना पड़ेगा, सरेंडर करना पड़ेगा। और इसमें जो ये हायर करते हैं गरीब ट्राइबल कम्युनिटी के लोगों को, उसको बंद करना पड़ेगा। उसका इम्पैक्ट है कि भाई एक तो ये आ, सबसे पहले जो डेथ होती है वो इन्हीं की होती है। रिजेंबल करता है कि 1920 में चाइना ने कंबाइंड किया था इनेबिलिटी के कॉन्टेक्स्ट में, और इलेक्ट्रोल डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में जो इंडियन स्टेट्स का नेचर है, जिसमें इंडियन डेमोक्रेसी के साथ जो अपॉर्चुनिटीज़ को नेगलेक्ट करने की कोशिश कर रहा है माओइस्ट, वो नहीं करना चाहिए। और अगर अभी अगर हम बात करें, रिसेंटली पैम्पलेट रिलीज़ किया गया अगस्त को कि हमने 20 साल हमने मार्क करे हैं जब सीपीआई माओइस्ट जो बैन किया गया है इस ऑर्गेनाइजेशंस को, और नक्सलाइट मूवमेंट में अभी भी हम एक्टिव है। तो ये जो आइडियोलॉजिकल इंटेंट जो ये करना चाहते हैं ना, वो बहुत वीक हो रहा है, इनके लिए बड़े सेटबैक रेगुलर देखने को मिलते हैं। और माओइस्ट के पास एक ही ऑप्शन है, अपने आइडियोलॉजी को जो चेंज करिए, सरेंडर करिए, वेपन्स को सरेंडर करिए, और जो प्रॉपर डेमोक्रेटिक प्रोसेस है ना उसके अंदर आपको एंट्री करनी पड़ेगी। यही एकमात्र ऑप्शन। अदरवाइज़ आप ये जो एक तरीके से ऑपरेशन है ये बंद नहीं होंगे, है ना। माओइस्ट को ये लगता होगा कि हम ऑपरेशंस या ये फोर्सेस को उधर बंद हो गया, ऑपरेशन कंप्लीट एलिमिनेशन तक बंद नहीं होंगे। और ये आने वाले टाइम में फोर्सेस के अंदर भी एक सिक्योर कॉन्फिडेंस हाई हो जाता है जब वो इस तरह के ऑपरेशंस को सक्सेसफुल लीड करती है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी आप देखेंगे कि ऑपरेशंस का नंबर भी बढ़ेगा अगर ये इस तरीके से सरेंडर नहीं करते। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर इंटर्नशिप स्कीम के बारे में बताया गया कि उसमें मॉनिटरिंग की रिक्वायरमेंट है। तीन अक्टूबर को विदाउट मच फैनफेयर एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया, जिसका मतलब था कि वो इम्प्लीमेंट करने जा रही है मेजर अनाउंसमेंट्स को जो बजट्स के अंदर की गई थी, जिसमें अनएम्प्लॉयड को टारगेट किया गया है या अनएम्प्लॉयबल यूथ को एक सिग्निफिकेंट एक्सटेंट तरह के थ्रू जो है वो चीज़ें मिलेगी। ये पोर्टल क्या है? ये पोर्टल है प्राइम मिनिस्टर इंटर्नशिप स्कीम को ऑपरेशनलाइजेशन करने को लेकर जो फाइव स्कीम पैकेज डिज़ाइन की गई है, जिसमें जॉब को क्रिएट करना है और 4.1 करोड़ यूथ के जो स्किल प्रोवाइड करना उसके बारे में है। इसके अलावा ये मैच करेगा कंपनी जो आ, काम करने के लिए इच्छुक है, जो जॉब ट्रेनिंग या एक तरीके से जो उनको रिक्वायरमेंट है ट्रेनिंग की, उसके साथ उनका एक कॉन्टैक्ट होगा। यानी एक जो गैप आता है ना कि इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट क्या है और बेसिक स्किल क्या है, उस गैप को फिलअप करने का ये काम करेगा। ये जो गैप भरेगा, एजुकेशन जो प्रोवाइड करेगी प्रैक्टिकल स्किल्स को जो इंडस्ट्रीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो ये उस हिसाब से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये इंश्योर करता है कि अगर कोई व्यक्ति इसमें ट्रेनिंग ले लेता है तो वो हंड्रेड एंड वन परसेंट जॉब को अचीव करेगा। पायलट प्रोजेक्ट के अंदर अगर हम बात करते हैं तो वन पॉइंट टू फाइव लाख इंटर्न्स है जो वॉलेंटरली पार्टिसिपेट कर रहे हैं कंपनीज़ के अंदर दिसंबर दो से, और गवर्नमेंट जो है कंसल्टेट कर रही है इंडस्ट्री से, इंडस्ट्रियल बॉडी से कि वो हमने स्कीम लॉन्च करी है। मार्च दो हज़ार उनतीस तक वन करोड़ इंटर्नशिप होंगे। ये पायलट प्रोजेक्ट है जो फाइनल स्कीम डिज़ाइन की जाएगी उसमें। इसके अलावा मॉनिटरिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी स्कीम की जो मान लेते हैं एंट्रेंस हम क्रिएट कर रहे हैं उसमें मॉनिटरिंग करना इम्पोर्टेंट है, और जब तक मॉनिटरिंग नहीं होगी तो कहीं ना कहीं उसको इंडस्ट्रियलाइजेशन से चैलेंज होगा या कनेक्टिविटी नहीं होगी। और उन राज्यों के लिए क्या ऑप्शंस होंगे, जैसे बिहार के अंदर जहाँ इंडस्ट्री कम है वहाँ पर कैसे आप अब जो बड़ी संख्या में हो सकता है एप्लीकेशन, तो वहाँ ले बच्चे ट्रेनिंग करेंगे, तो भाई वो ट्रेनिंग करेंगे, मान लेते हैं दस पंद्रह हज़ार की जॉब करने के लिए वो दूसरे स्टेट्स में जाएंगे तो उनके पास बचेगा क्या, है ना। तो सवाल ये है कि ये जो इंडस्ट्री का भी गैप है उसको भी फिल करना है, ट्रेनिंग के गैप को फिल करना है, और एक इंटरलिंक करना है इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट को और स्किल को, तभी ये प्रोजेक्ट जो है सफल हो सकता है। इसके लिए ज़रूरी है कि प्रॉपर एक एवोल्यूशन हो, सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी अप्रोच के बिना ये इंश्योर करना कि जो आउटकम है, जो ड्रीम क्रिएट किए गए हैं या जो उम्मीद की गई कि हमें ये करना है, तो वो हम उसको हासिल भी करें। ऐसा ना हो कि ये केवल कागज़ों के अंदर नज़र आए, ग्राउंड पर ये स्कीम फंक्शन ही ना कर पाए, तो उस तरह की चीज़ें नहीं होना चाहिए। सूडान के बारे में कवर किया गया सिविल वॉर को। सूडान अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की एक कंट्री है। सूडान के बारे में बताया गया कि सूडान के अंदर एक मिलिट्री फैक्शन जो है वॉर लड़ रहे हैं, एस ए एफ और आर एस एफ, एटीन मंथ से। राइवलरीज है दोनों के बीच में। अब इनकी स्टोरी और हिस्ट्री हम नहीं पढ़ेंगे, ये कितने भी लड़ते रहें that is not so relevant. आप सूडान के बारे में जस्ट एक बेसिक न्यूज़ पढ़िए। वार जो है कॉम्प्लेक्स है, मल्टीपल एक्टर्स इसके अंदर इन्वॉल्व है, मिलिट्री राइवलरीज है, एथनिक लाइंस को ये क्रॉस कर रहे, रीजनल एथनिक मिलिट्रीज। अब इन सब के बीच में ना कई बार सीजफायर के एफर्ट्स हुए हैं यूएस और सऊदी अरेबिया के द्वारा, बट ये फेल्ड रहे हैं। जब भी इस तरह की न्यूज़ आती है ना, ये फिल्म्स में एक लाइन का क्वेश्चन बनाती है कि ये रीजन क्यों न्यूज़ में रहा था, और कई बार ज्योग्राफिकल लोकेशन पूछ सकते हैं। तो आपके लिए एक सवाल है वो है, आप इस मैप को देखिए, सूडान को, मैं साउथ सूडान नहीं बोल रहा, सूडान के मैप को देखिए। सूडान की नेबरिंग कंट्रीज़ को आपको कमेंट करना है। इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन जैसे यहाँ पर पोर्ट्स है, सूडान है, इनके बारे में भी आपको नीचे कमेंट करना है। एक रीजन आता है दारफुर, ये ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी ने भी पूछा है। दारफुर रीजन जो है ये एक कन्फ्लिक्टेड एरिया है जिसमें एथनिकली टारगेट किया जा रहा है लोगों को, तो ये दारफुर रीजन के बारे में आप ज़रूर ध्यान रखिए। कई बार सवाल हुए हैं और मे भी आगे आने वाले टाइम में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इकोनॉमी में कोई ख़ास नहीं है। बिजनेस सेक्शन में, सॉरी वर्ल्ड अफेयर में अगर हम बात करें, लास्ट जो पेजेस हैं, सबसे पहले लेबनान के अंदर जो एयर स्ट्राइक करी है इसराइल ने, यूएन ऑफिशियल्स के अकॉर्डिंग ये ह्यूमैनिटेरियन लॉज का वॉयलेशन है। ट्यूनीशिया के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं और उम्मीद है कि जो काई सईद है फिर से प्रेसिडेंट बन जाएंगे, तो ये भी एक बेसिक सी न्यूज़ है। इसके अलावा चाइना के जो प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, उन्होंने कहा कि वो नॉर्थ कोरिया के किम के साथ अपने रिलेशन को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करेंगे। तो ये छोटी-छोटी न्यूज़ है, कोई स्पेसिफिक नहीं है। ईरान के जो कुवाज फोर्स के चीफ है ये आउट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गए। बहुत सारे लीडर जो है हिजबुल्लाह और ईरान के आउट ऑफ कॉन्टैक्ट है जब से इसराइल ने, अ, लेबनान पर अटैक करना शुरू किया है। तो हिजबुल्लाह के कई सारे लीडर ही एक तरीके से आउट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गए हैं। इसके अलावा, अ, कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है, जो बस बेसिक बेसिक सी न्यूज़ है। अ, एक न्यूज़ आती है कजाकिस्तान के अंदर क्या न्यूक्लियर पावर स्टेशन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, उसके लिए वो रेफरेंडम करवा रहे हैं, ठीक है। तो आज के the Hindu के इस न्यूज़ सेशन में फ़िलहाल इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।